हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti Kitchen में। फ्रेंड्स, आज बनाएंगे कुंदरू की कलौजी। तो उसके लिए मैंने कुंदरू लिया है। सबसे पहले मैं कुंदरू को धुल लूँगी, उसके बाद मैं कलौजी बनाऊंगी। कुंदरू का भरवा बनाने के लिए मैंने सौंफ लिया है, जीरा, मंगरेल, मेथी, धनिया, प्याज, मिर्ची, लहसुन, आम। तो सबसे पहले हम मसालों को रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने के बाद इसको हम पीसेंगे। मसालों को हम तब तक भूनेंगे जब तक मसालों का कलर चेंज ना हो जाए। तो मसालों को बहुत अच्छे से मैंने रोस्ट कर लिया है, आप देख सकते हैं। मसालों को रोस्ट करके मैंने पीस लिया है। अब इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और नमक डालेंगे। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें और जो मैंने पेस्ट तैयार किया है उसको मिक्स करेंगे और सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो कुंदरू को बीच से कट करेंगे और इसमें मसाले भरेंगे और इसी तरह हम सारे कुंदरू में मसाले भर लेंगे। तो कुंदरू को मैंने तैयार कर लिया है। अब चल रहे हैं इसको बनाने। इसको बनाने के लिए मैंने सरसों का तेल लिया है। तेल गर्म हो चुका है। एक एक करके कुंदरू सारे डाल देंगे और इसको हम ढक देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम पे ही रखेंगे। तो इसकी पोजीशन हम चेंज कर देते हैं जिससे हर साइड अच्छे से कुंदरू पक जाए। तो ज़्यादा समय नहीं लगता कुंदरू का भरवा बनाने में। तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएगा। तो इसको हम ढक देते हैं। तो बहुत अच्छे से कुंदरू हमारा पक गया है। थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और पाँच मिनट के लिए इसको ढक देंगे। तो कुंदरू की कलौजी हमारी बन गई है। आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अब इसको हम एक प्लेट में सर्व करेंगे। आप इसको बनाइए, अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कुंदरू की कलौजी आपको कैसी लगी।